खट्टर सरकार पंचायत चुनाव करवाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। हरियाणा के additional advocate general Vivek Saini ने बताया कि हरियाणा सरकार ने अर्जी दायर करके हाईकोर्ट से पंचायत चुनाव करवाने के लिए अनुमति मांगी है, लेकिन एक याचिकाकर्ता ने अदालत में अपना जवाब दाखिल नहीं किया है और जवाब दाखिल करने के लिए अदालत से समय मांग लिया है। पंचायत चुनाव करवाने के लिए दायर की गई याचिकाओं पर हाईकोर्ट में क्या कार्रवाई हुई है, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने हरियाणा के additional advocate general Vivek Saini से।
पंचायत चुनाव को लेकर दायर की गई याचिकाओं पर पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने क्या कार्रवाई की, इस समय मेरे साथ हैं हरियाणा के additional advocate general Vivek Saini. इनसे जानते हैं कि आज अदालत ने क्या कार्रवाई की है। जी
ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद के चुनावों को लेकर कई याचिकाएं दायर की गई माननीय उच्च न्यायालय में। आज उनमें सुनवाई थी। सरकार द्वारा एक अर्जी माननीय उच्च न्यायालय में दायर करके माननीय उच्च न्यायालय से अनुमति मांगी गई थी कि हम ये चुनाव करा सकें। उस एक याचिकाकर्ता द्वारा जवाब दाखिल करना था जो उन्होंने आज नहीं किया और उन्होंने कुछ समय मांगा और इसलिए ये मामला अब अर्जन हो गया आज।
सैनी साहब, जो याचिकाएं अदालत में लगाई गई हैं उसमें क्या एक्ट को भी चैलेंज किया गया है?
सरकार द्वारा कई संशोधन इस में एक्ट में किए गए थे, जिसमें महिलाओं के लिए 50% आरक्षण, पिछड़े वर्ग के लिए कुछ आरक्षण, तो इन सब प्रावधानों को उसमें चैलेंज किया गया है और ये अभी मामले माननीय उच्च न्यायालय में विचाराधीन है।
सैनी साहब, जो एक्ट को चैलेंज किया गया है, क्या सरकार की तरफ से अदालत में जवाब दाखिल कर दिया गया है?
हाँ, इन केसों में सरकार द्वारा सभी केसों में जवाब दावा दाखिल किया जा चुका है और सरकार द्वारा एक अर्जी भी दायर, दायर की गई है जिसमें हमने माननीय उच्च न्यायालय से परमिशन मांगी है कि हम ये इलेक्शंस करा सकें।
ये थे मेरे साथ हरियाणा के additional advocate general Vivek Saini. इन्होंने बताया कि पंचायत चुनाव को लेकर अदालत में कई याचिकाएं दायर की गई थी, जिस पर आज सुनवाई हुई है। इसके साथ साथ इन्होंने ये भी बताया कि सरकार ने पंचायत चुनाव करवाने के लिए अनुमति मांगी है, लेकिन एक याचिकाकर्ता की तरफ से जवाब दाखिल नहीं किया गया। Anil Kumar, total news, Chandigarh.